नमस्कार, public Asia न्यूज़ में आपका स्वागत है। दुनिया भर में फैले कोरोना वायरस के हाहाकार के बीच दिल्ली सरकार ने सभी सिनेमाघरों को 31 मार्च तक बंद करने का आदेश जारी कर दिया है। सरकार के इस फैसले के बाद से बॉलीवुड इंडस्ट्री की पाँच फ़िल्मों का भविष्य अधर में लटक गया है। दुनिया भर में फैले कोरोना वायरस के हाहाकार के बीच दिल्ली सरकार ने सभी सिनेमाघरों को 31 मार्च तक बंद करने का आदेश जारी कर दिया गया है। सरकार के इस फैसले के बाद से बॉलीवुड इंडस्ट्री की पाँच फ़िल्मों का भविष्य अधर है। इसमें इरफान खान से लेकर अक्षय कुमार तक की फ़िल्में शामिल हैं। जानते हैं इन फ़िल्मों की लिस्ट के बारे में, जिन्हें दिल्ली सरकार के इस फैसले के चलते नुकसान उठाना पड़ेगा। तेरह मार्च, अंग्रेज़ी मीडियम। इरफान खान और करीना कपूर खान की फ़िल्म अंग्रेज़ी मीडियम का अच्छा खासा बना हुआ था। फ़िल्म की स्पेशल स्क्रीनिंग हो चुकी है, जहाँ कई स्टार्स ने इस कॉमेडी ड्रामा फ़िल्म की तारीफ़ भी की थी। लेकिन इस फैसले के बाद इस फ़िल्म के मेकर्स के लिए काफ़ी अजीबोगरीब स्थिति बन गई होगी, क्योंकि अंग्रेज़ी मीडियम कल यानी तेरह मार्च को रिलीज़ होने जा रही है। ये वही फ़िल्म है जिसके ज़रिए इरफान गंभीर बीमारी से जूझने के बाद कम कर रहे हैं। ऐसे में देखना ये होगा कि फ़िल्म के मेकर्स अब क्या कदम उठाते हैं। बीस मार्च, संदीप और पिंकी फरार। दिवाकर बनर्जी द्वारा निर्देशित फ़िल्म संदीप और पिंकी फरार 20 मार्च को रिलीज़ होने जा रही है। इस फ़िल्म में अर्जुन कपूर और परिणीति चोपड़ा जैसे स्टार्स ने लीड भूमिका निभाई है। दिवाकर की ये फ़िल्म पिछले काफ़ी समय से लटकी हुई थी और वे आखिरकार इस फ़िल्म को मार्च के महीने में रिलीज़ करने जा रहे थे, लेकिन इस फैसले के बाद एक बार फिर इस फ़ेमस डायरेक्टर के लिए मुश्किलें खड़ी हो गई हैं। बबलू बैचलर। छोटे बजट की फ़िल्म बबलू बैचलर भी 20 मार्च को रिलीज़ होने जा रही है। इस फ़िल्म में शर्मन जोशी बबलू का मेन किरदार निभा रहे हैं। फ़िल्म में तेजश्री प्रधान और पूजा चोपड़ा ने भी अहम किरदार निभाया था। उत्तर प्रदेश के बैकड्रॉप पर बनी इस फ़िल्म की अगली रिलीज़ डेट को लेकर अब भी सस्पेंस बरकरार है। 24 मार्च, सूर्यवंशी। अक्षय कुमार और कटरीना कैफ स्टार फ़िल्म सूर्यवंशी को इस जीव सीज़न की सबसे बहुप्रतीक्षित फ़िल्म में से माना जा रहा है। अक्षय कटरीना और रोहित शेट्टी ने ज़ोर शोर से इस फ़िल्म के प्रमोशन में भी शुरू कर दिए हैं। फ़िल्म के प्रेजेंट करने वाले रिलायंस एंटरटेनमेंट के ग्रुप सीईओ शिवाशीष सरकार ने भी कहा था कि वो कोरोना वायरस के खतरे को लेकर सतर्क हैं और अगर ज़रूरत पड़ी तो फ़िल्म की रिलीज़ डेट को आगे भी बढ़ाया जा सकता है। देखना ये होगा कि फ़िल्म के मेकर्स इस फ़िल्म के लिए अगली रिलीज़ डेट क्या तय करते हैं। ताज़ा और रोचक खबरों के लिए यूँ ही जुड़े रहे हमारे साथ और हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।